नमस्कार मैं हूँ लालचं सोनी आज सुबा टाइंस में आप सभी का स्वागत है। अब भारत की महिला नारी शक्ति को बंदन करता हूं नमन करता हूं इसके साथ साथ हम हमारा जो देश है यत्र नार्यस को तुझेंटे रमंते चत्र लें मानों का अस्तित्त नारी के विना नहीं है और उस नारी का महत्त अगर हम एक यह गलत दायरे से लेखे हैं उसको भोग की वस्तु समझते हैं उसका अपना भारेलू संसाधन कर समझते हैं तो यह हमारे सोच को दर्शाता है कि हम कहीं बारती सब्दता और संस्कृति से दूर हो रहे हैं हमारी जो मूल पहचान है उससे भाठक रहे हैं इसलिए आज इस दि सक्ति को हमेशा अपनी मा वहन बेटी से नहीं बलती एक इस वरी जे सक्ति मानके उसकी साधना करें और वह साधना आपको आपके भीवन को सर्वुप्च शिखर तक ले जाएगा इसी के साथ सभी रास्तों को नेरा प्राव जी हां आज नन्य मुन्य बत्मा बहनों पर आज अत्याचार दुराचार हो रहे हैं या सोभनिय नहीं है जिस तरह से निर्भय कांड और अलीगड कांड और कठुआ कांड हुआ है या समाज अपने देश को सर्मसार की दिशा में सब को हिला कर रख दिया है ऐसी सोच रखने वालों को इस पिर्थी पर रहने का कोई अधिक अत्याचार नहीं है नन्य मुन्य बच्चे मा बहन पर अपने परिवार के सदस की तरह होते हैं इन पर अत्याचार दुराचार होता है तो आपको भगवान और दूसरी बात देश की जनता कभी आपको माफ नहीं करेगी आज भारत के सभी नागरिकों को नन्य मुन्य बच् सकती है इन्हें खोने नहीं दिया जाएगा सब समाज करतब बनाने के लिए हम सभी को आगे आने की बहुत जरूरी है आज देखा जा रहा है कि सिच्छा के बारे में लोग अत्याधिक समाज आगे बढ़ रहा है वहीं पर सोच भी कहीं न कहीं पीछे की तरफ ढखेल दाए इ चाहिए बात करने की आजादी सोचने की आजादी अफसर बनने की आजादी पर परिवार में जीने की आजादी नई दिसा देने की आजादी मा बहन नन्य मुन्य बच्चों समाज परिवार को समालती है फूलों की तरह समाज को खिलती है और सीचती है यदि मा बहन नन्य कि बात करते हैं और दूसरी तरफ मा बहनों नन्य मुन्य बच्चों पर अत्याचार हो रहे हैं या सोभनिय नहीं है आप खबरदार हो जाएए जिस तरह से अत्याचार लगातार मा बहनों और नन्य मुन्य बच्चों पर बढ़ रही है या अच्छी बात नहीं है आपको यद करने की जरूरत है और अत्या चार घिनोना हरकत जिस तरह से बिष्व के सभी नन्ने-मुन्ने बच्चे प्राunda हैं अपने पडोस के बच्चे अपने सोचना चाहिए और अपने परिवार मानना चाहिए चाहे गां हो Chuckण देश हो चाहे पड़ोसी हो अपने परिवार के सभी लोग हैं और इन्हें मिल जुलकर रहने की सबसे ज्ढ़ा जरूरत है अगर आप जिस तरह से 80 हरकत आप सोच रहें आ करनेजा रहें या सबसे बड़ा घिनोंना हरकत है आपको कभी भी इस तरह से कानूर माफ नहीं करेगा और भगवान भी माफ आपको तो करी नहीं सकता क्योंकि आपको स्वर्ग में भी जगा नहीं मिलेगी आपको नर्क से मिल जाए धनबाद